स्री स्वाय नमस्तु भियम दर्सकों नवरात्रों में मा के 900 रूपों की पूजा के बाद दसहरे का उसो मनाय जाता है और रावण दहन किया जाता है क्योंकि भगवान राम ने इस दिन रावण पर बिजे प्राप्त की थी और मा दुरगा ने महिसा सूर नामक राचस का अंत किया था सास्त्रों में इस दिन का बेहत महत्व बताया गया है धार्मिक मानिताओं के नुसार इस दिन कुस चीजे खाने से किस्मत के दर्वाजे खुल जाते है साथ ही घर में सुक, सांती और समरिधी का वास होता है दर्शकों आई आपको बताते हैं कि दसहरे के दिन कौन सी चीजे खानी चाहिए कौन सी चीजे नहीं खानी चाहिए इसके बारे में कहते हैं कि दसहरे के दिन पान खाना बेहत सुब माना जाता है दसहरे के दिन पान की लाली जितनी चड़ती है आने वाला साल उतना ही उत्तम होता है बिजया दसमी के दिन जल में तैरती हुई मचली को देखना बहुत सूप माना जाता है कहते हैं कि बिहार के कुछ छेत्रों में इस दिन मचली को खाया भी जाता है बताया जाता है कि मचली खाने से पूरे साल घर परिवार में आनंद का माहोल रहता है दसहरे के दिन महाराष्टर में खीर वर स्रीखंड खाया जाता है कहते हैं कि इसे सुब सगुन के तौर पर मानते हैं कहते हैं कि विजया दस्मी के दिन सौफ के साथ मिस्री खाना भी बेहसुभ होता है क्योंकि सौफ बुद्ध का फकारक है और मिस्री सुक्रवाय चंद्रमा से समंधित है इस दिन मांसमद्रिय का और प्याज लसुन का सेवन वर्जित माना गया है